हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो आपके समक्ष प्रस्तुत करने जा रहा हूँ वो काफ़ी महत्वपूर्ण है। जो बच्चे कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। इसमें एमसीक्यू के अंतर्गत आपके समक्ष क्वेश्चन रहेगा जो हर एक एग्ज़ाम के लिए महत्वपूर्ण रहेगा। चाहे आप एसएससी के एग्ज़ाम दे रहे हो, चाहे यूपीएससी के एग्ज़ाम दे रहे हो, तो काफ़ी महत्व रखेगा। चलिए देखते हैं हमारा आज जो है एमसीक्यू क्या कहता है।
यहाँ पर जो हम कर रहे हैं काफ़ी महत्वपूर्ण चैप्टर, जीवन की मौलिक इकाई। जीवन की मौलिक इकाई यानी फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण आप लोगों के लिए होता है। तो देखा जाए अगर हम क्वेश्चन की हम बात करें तो हमारा यहाँ क्वेश्चन आया है कि उस सही जोड़े का चयन करें जिसमें केवल एक कोश के जीव शामिल हो। देखिए यहाँ पर दो दो के जोड़े बनाए गए हैं, लेकिन इन जोड़ों में एक ही ऐसा जोड़ा है जो केवल एक कोश के जीव ही सम्मिलित है, बाकी एक में अगर एक कोश के दूसरा में बहुकोशिकीय। तो आपको चयन करना है कि एक कोश के जीव जो है किसमें सम्मिलित है। ए अमीबा और राइ राइजोपस, बी पैरामीशियम या क्लोमाइडोमोनस, या सी बैक्टीरिया और कवक, डी पौधे और जानवर। तो कौन सा हो सकता है? देखिए पौधे और जानवर यहाँ तो डायरेक्ट रिजेक्ट हो रहे हैं, क्योंकि पौधे और जानवर तो हो ही नहीं सकते। पौधे जानवर जो दोनों ही होते हैं बहुकोशिकीय जीव के अंतर्गत आते हैं। तो डी ऑप्शन तो आप रिजेक्ट कर दीजिए डायरेक्टली। आपका यहाँ पर सिर्फ द्वंद्व रह गया ए बी सी में। तो आप अपना आंसर का चयन कीजिए और इसको कमेंट बॉक्स के साथ साथ मुझे आंसर बताइए कि इसका आंसर क्या हो सकता है। ठीक है, क्योंकि आंसर बताना जरूरी होता है। आपने अपना आंसर सोच लिया होगा। देखिए क्वेश्चन डायरेक्टली है कि उस सही जोड़े का चयन करें जिसमें केवल एक कोश के जीव सम्मिलित है। तो क्वेश्चन तो समझ में आ ही गया होगा। देखिए अमीबा तो एक जीव कोशिका है, लेकिन राइजोपस नहीं है, इसका मतलब ये ऑप्शन गलत है। तो हमने डी ऑप्शन के ऑलरेडी रिजेक्ट कर चुके हैं, तो ए भी रिजेक्ट हो गया। अब देखिए बैक्टीरिया और कवक, बैक्टीरिया और कवक, अब इसमें कवक की प्रॉब्लम आ रही है, तो इसका मतलब सी जो है ए भी रिजेक्टेड है। सिर्फ हमारा बी ऑप्शन सही दर्शाता है कि पैरामीशियम और जो है क्लोमाइडोमोनस जो है एक कोश के जीव का जो है उदाहरण है। तो इसका मतलब बी ऑप्शन आपका सही है। बी ऑप्शन के साथ आप जा सकते हो और जिन बच्चों ने बी ऑप्शन चुना है उन सब का आंसर यहाँ पर सही है, करेक्ट है, वो आगे बढ़ सकते हैं। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है।
अगला क्वेश्चन हमारे समक्ष यहाँ आ गया है। क्वेश्चन है, किसी जीव की कोशिकाओं में परमाणु झिल्ली खराब परिभाषित होती है। यानी किसी जीव की कोशिका में परमाणु झिल्ली खराब परिभाषित होती है और यह जीव कौन सी हो सकती है? क्या ए बैक्टीरिया होगा या बी जानवर होगा या सी कवक होगा या डी पक्षी होगा? आपका अपना आंसर जो है एनालाइज करना है और मुझे सही आंसर आपको बताना है, ठीक है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। तो कौन सी है, किसको कह सकती है, ठीक है। आपने अपना आंसर सोच लिया होगा। अब मुझे जो भी माध्यम आपको पर्याप्त लगता है आपने मुझे आंसर जरूरी जो भेजा होगा। अब हम एनालाइज करके देखें तो कहते हैं किसी जीव की कोशिका में परमाणु झिल्ली खराब परिभाषित होती है और यह जीव हो सकता है। तो ये जीव तो जनरली देखा जाए तो एक ही है, बैक्टीरिया ही है। तो इसका मतलब बैक्टीरिया आपका सही आंसर है, यानी ए ऑप्शन यहाँ पर सही है, बैक्टीरिया। और जिन बच्चों ने बैक्टीरिया लगाया है उन सब का आंसर सही है। तो सही है तो चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या सही बताता है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया है। क्वेश्चन है, कोशिका में पदार्थ का परिवहन किसके द्वारा होता है? कोशिका होती है तो कोशिका में जो पदार्थ होते हैं तो पदार्थ का परिवहन कौन करता है? क्या ए गोल्जी कॉम्प्लेक्स करता है, बी लाइसोसोम करता है, सी माइटोकॉन्ड्रिया करता है या डी एंडोप्लाज्मा रेटिकुलम करता है? तो कौन जो है पदार्थों का परिवहन करता है? जिन जिन बच्चों को आंसर पता है फटाफट जो है इसका आंसर लिखिए। चलिए, आप लोगों ने अपना आंसर नोट कर लिया होगा, अच्छी बात है। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को समझ के। कोशिका में पदार्थों का परिवहन किसके द्वारा होती है? तो गोल्जी कॉम्प्लेक्स जो है, गोल्जी कॉम्प्लेक्स का तो पदार्थों का परिवहन के कार्य नहीं है। और जहां तक लाइसोसोम के बारे में आपको भी पता होगा, इसे आत्मघात की थैली कहते हैं। ये जो होती है अपनी कोशिका को ही खा जाती है, तो यहाँ पर परिवहन के काम तो नहीं करेगी। सी देखा जाए तो माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया का एक बात तो खास है कि ये जो है एनर्जी को स्टोरेज करती है, इसलिए इसको पावर हाउस करते कहते हैं, और ये सब एटीपी के रूप में होता है। तो माइटोकॉन्ड्रिया जो है पावर हाउस के रूप में कार्य करता है, न कि परिवहन के रूप में कार्य करता है। इसका मतलब डी ऑप्शन सही है। एंडोप्लाज्मा रेटिकुलम का काम जो होता है परिवहन का होता है, ठीक है। एंडोप्लाज्मा रेटिकुलम यानी एंडोप्लाज्मा रेटिकुलम काफ़ी महत्वपूर्ण होती है। अगर आपने S C R R E R के बारे में जाना होगा, रफली एंडोप्लाज्मा रेटिकुलम और स्मूथ एंडोप्लाज्मा रेटिकुलम और इसका डिफरेंस पढ़ा होगा तो शायद आपको इसके बारे में बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन प्राप्त हो तो होती होगी। लेकिन जिन बच्चों ने एंडोप्लाज्मा रेटिकुलम और देखा जाए तो S C R R R के बारे में नहीं पढ़ा है तो इनका नॉलेज यहाँ पर थोड़ा सा अधूरा रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन तो साफ था कि कोशिका में पदार्थों का परिवहन किसके द्वारा होता है, तो वो होता है एंडोप्लाज्मा रेटिकुलम जो है पदार्थों का परिवहन करता है। तो डी ऑप्शन आपका यहाँ पर सही जाता है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन हमारे समक्ष आ गया है। क्वेश्चन है कि यदि किसी कोशिका के राइबोसोम नष्ट हो जाए, अगर मान लीजिए यदि किसी कोशिका के राइबोसोम नष्ट हो जाएगा तो क्या होगा? क्या ए संवर्षण नहीं करेगा, बी वसा संग्रहित नहीं हो पाएगा, या सी कार्बन आत्मसात नहीं होगा, या डी प्रोटीन नहीं बनेगा। तो जनरल सी बात है, अगर राइबोसोम नष्ट हो जाए किसी कोशिका में तो क्या होगा? क्वेश्चन तो देखिए काफ़ी महत्वपूर्ण है और एग्जाम पॉइंट से तो महत्वपूर्ण रखता ही है। तो सबसे पहले आपको जो है इसका आंसर देना चाहिए और कमेंट पे लिखना चाहिए। तो आपने अपना आंसर सोच लिया होगा, कोई ना कोई माध्यम से जरूर मुझे आंसर पहुंचाइएगा। अगर हम एनालाइज करके देखें तो देखिए क्या है, यदि यदि किसी कोशिका के राइबोसोम नष्ट हो जाएगा तो क्या होगा? देखिए राइबोसोम में संवर्षण नहीं होगा, ये ऑप्शन गलत है। इवन वसा संग्रहित नहीं होगी, ये भी ऑप्शन गलत है, क्योंकि राइबोसोम कई सारे कार्य नहीं होते हैं। इवन देखें तो कार्बन आत्मसात नहीं होगा, ये भी ऑप्शन गलत बताता है। अगर मान लीजिए किसी कोशिका के राइबोसोम अगर नष्ट होगा तो प्रोटीन नहीं बनेगा, और प्रोटीन जो है कितनी महत्वपूर्ण है, कहते हैं हम लोग जो है प्रोटीन से ही बने होते हैं। अगर आपके राइबोसोम नष्ट हो जाता है तो प्रोटीन बनना ही बंद हो जाता है। तो इसका ऑप्शन डी सही है, और जिन बच्चों ने डी ऑप्शन चुना है उन सबका आंसर यहाँ पर सही जाएगा, सही रहेगा। और जिन बच्चों का अभी तक बहुत ही कम ऑप्शन हुए हैं, आंसर गलत हुए हैं, उनके लिए और भी आगे विकल्प है। चलिए देखते हैं अगला विकल्प हमारे समक्ष क्या आता है। अगला हमारे समक्ष क्वेश्चन आ गया, बहुत ही आसान और बहुत ही इंटरेस्टिंग है और बहुत इजी भी है, सब बच्चे इसका आंसर दे सकते हैं कि कोशिका की खोज किसने की थी? कोशिका की खोज किसने की थी? क्या रॉबर्ट हुक ने की थी, या बी ल्यू बेनहाक ने की थी, या सी रॉबर्ट ब्राउन ने की थी, या डी टी स्वैन ने की थी? जो भी आंसर आपको लगता है फटाफट आंसर दीजिए, बहुत आसान क्वेश्चन है। अब मुझे विश्वास है सब बच्चों का आंसर जो है यहाँ पर सही जाएगा, क्योंकि जिन बच्चों ने एनसीईआरटी बुक फॉलो किया है उनके स्टार्टिंग पेज पे ही इस क्वेश्चन का जवाब है। ठीक है, एनसीईआरटी की अगर आप लाइफ प्रोसेसिंग देखे हो, चैप्टर देखिए, तो उसको पहले ही पेज पे जो है इसके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन गिवन है। तो चलिए, आपने अपना आंसर चुन लिया होगा, अच्छी बात है। तो मैं बता दूं कोशिका की खोज किसने की थी? कोशिका की खोज देखा जाए तो यहाँ पर आंसर जो है ये सही है, रॉबर्ट हुक ने जो है कोशिका की खोज की थी। ठीक है, और जिन बच्चों को नहीं पता था उनको भी आप पता हो गया होगा कि कोशिका की खोज किसने की थी, रॉबर्ट हुक ने। यानी ए ऑप्शन आपका सही है, ए ऑप्शन के साथ आप जा सकते हो।